हेलो गाईज, वेलकम बैक कार परिवार, आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे, तो आप लोग दे सकते हैं, आज मैं हुंडाई के स्वरूम में आई हुआ था, तो हम जिस गाड़ी का रिवीव करने वाले हैं, वो है हुंडाई की सेंट्रो, इसी जमाले में दोस्तों व एक की दोस्तों आप लोग दे सकते हैं, यह लोग अनलोग हमें मिल जाता है, अगर दोस्तों इसके पावर की बात की जाए, तो इसमें हमें 71 PHP की पावर और 94uitenkin की बात की जाए, अगर दोस्तों इस गाड़ी की dimension की बात की जाए तो इस गाड़ी में में बहुत इच्छा लोग इस गाड़ी का देछ सकते हैं यहाँ पर हमें ब्लैक करण में ग्रिद मिल जाती है जिए अगर इसके बात की जाए तो आप लोग देछ सकते हैं इसमें हमें normally हाई लोजन रिफ्लेक्टर हेडलाइट मिल जाती है इसकी फोग लाइट काफी बड़े साइज की फोग लाइट में मिल जाती है देख सकते हैं हुंडाई का लोगो हमें यहां मिलता है फ्रंट लुक दोस्तों इस गाड़ी का बहुत ही प्यारा लुक है आप देख सकते हैं रूफ में हमें एंटीना कुछ इस तरीके का मिल जाता है बड़ी सी हमें से विंड्सील मिल जाती है यह देख सकते हैं आप लोग साइड लुक दिखाए जाए गाड़ी हमें साइड से कैसी दिखती है तो आप लोग दे सकते हैं सेंट्रों का साइड लुक हमें कुछ इस तरीके से मिल जाता है इस गाड़ी की दोस्तर सबसे चीव खास बात यह इसमें जो और वीम पर ही हमें टर्णिंडियेटर मिल जाते है यह दे सकते हैं अब लोग और वीम की बात की जाया तो इस बॉड़ी कलर के साथ कि आते हैं यह दे सकते हैं इसकर डर हैं जो कि हमें वायटल्य ररी मिल जाते है अगर गाड़ी की बात की जाए तो समूइ में 171 की बात कि जाता है चलिए आप लोग को टायर दिखाए जाए तो आप लोग दे सकते हैं इसमें हमें MRF के टायर मिल जाते हैं इस वेरियंट में दोस्तों हमें अलोई वील नहीं मिलते हैं आप लोग दे सकते हैं में 14 इंच के स्टील रिम टायर्स मिल रहे हैं अगर टायर्स की प्रोफाइल की बात की जाए तो एक सो पैंसर सतर आर फॉर्टीन इदे सकते हैं इसमें में वील कैपी मिल जाती है जो की बहुत इच्छी क्वालिटी कि यह दे सकते हैं कि चलिए आप लोग गाड़ी का दिषा की टिखाये जाए तो आप लोग दे सकते हैं गाड़ी का रिएल लूक हम लोग इस तरीक हैसे रिख जाता है यहाँ यहां पर हमें यह इसके टर्णिंग मिल जाते हैं किस्तव और आप यहां से सकते हैं यह को फ्रेंट में यह हुंड़ाय का लोगो मिल जाता हैं इसेंट्रों की बेजिंग देशतें आप अब लोग अब हम्ह दोस्तों गाड़ी बहुत गंदी खडी हुई यंहीं सते हैं आदो बीछे में मिल गाड़ी में दोस्तों भी मिल जाते हैं चलििए आप लोगों को बूतीप की बात की 좋은 की जाता है जो कि दोसो ठीक ठाक항 का हैं सेंटर 20 में के साथ में भी available हैं अभी जिस variant की मैं review दे रहा हूं यह पैटोल पर हैं चलिए आप लोग को स्टेपनी दिखाई जाए तो आप लोग दे सकते हैं स्टेपनी जो कि दोस्तों सेम साइज में ही आती है दे सकते हैं आप लोग दे सकते हैं इसके डोर हंडल हम अंदर दौस्तों इस रही हैं पिल यहां पे दोस्तोulla मिल जाता कि यह लोग जलता है क्या आप हमें फ़ल्टा सब्सक्राइब ऑडौना मिलता है यह तो यह चो यह चाहिब आप रहाता है अगर तो मраз मिल जाते हैं अगर सब्सक्राइब की बात की जाए तो इसका हम आगे बिछे रिक्लाइंग कर सकते हैं हाइट एड्जेस्ट्मेंट वाला फीचर हमें इस वारियंट में नहीं मिलता है चलिए अब ड्राइवर सीट बेठा जाएं द्राइवर सीट बैठाने के बाद में हमें फbron kadar dashboard का जो लुक के वह हमें कुछ तरीके से मिलता है या आप लोग दे सकते हैं इस के इस इवैंट हमें कुछ तरीके से मिल जाते हैं ये देखिए ये इसका IRVM जो की दोस्तों डेने नहीं मिलता है आप लोग दे सकते हैं यहां पर हमें माइक मिल जाता है चलिए आप लोग गाड़ी का गलब बोस दिखाए जाए तो आप लोग दे सकते हैं इस गाड़ी में काफी बड़े साइज का गलब बोस मिलता है इसमें अपना बहुत सामार रह सकते हैं यहां पर दोस् करने के लिए फीचर मिल जाता है यहां पे आप लोग दे सकते हैं अगर इसके स्टेरिंग की बात की जाए तो स्टेरिंग दोस्तों हमें फिक्स मिलता है ना ही इसमें में टैलिस्कॉपी वाला उप्सन मिलता है तो आप लोग दे सकते हैं सेंट्रों में मिलता है यहाँ दोस्तों आप लूग दे सकते हैं हमें यहाँ पर ऐसी नॉक्स मिल दाते हैं तो कि रहिए नीचे हम लुगों को 12 वड़ का चार्जिंश कर मिल जाता है usb defence अपना फोन रखने के लिए कुछ इस तरीके करें हमें मिल जाता है 5-speed manual gear के साथ में गाड़ी आती है यह variant दोस्तों हमें automatic ही मिल जाता है आप लोग दे सकते हैं driver door पे दोस्तों हमें कोई भी controls नहीं मिलते हैं अब आप लोग भी सुच रहे होंगे कि हम अपनी window को up down कहां से करेंगे चलिए आप लोगों को पहले दिखाया जाए कि अपनी power window कहा से control करेंगे तो आप लोग दे सकते हैंdare Q9 के साथ में हमें दोस्तों यहां पर आप दे सकते हैं यहां पर लोग से देखिए यहां से दोस्तों ही दिखिए यह लियुकर देखिए यहां से अपनी window को Eating C dislod're कर Changi कुछ इस तरीके से आप लोग दे सकते हैं यहां से हम अपनी लाइट को I am back कर सकते हैं आप लोग दे सकते हैं नियाफ को जिस तरीके का मिल जाता है इसमें विंडो को मिल दखिए इसमें दोस्तों हमें यहां पर एक इसपिकर मिल दाता है यहां पर हमादो तो ऊस्तेस की शीड्की क्वालिटी की बात की जाएं तो तो पीछे सीड्स आउले लूप तो आप लोग दे सकते हैं गाट की है जैसे आप डिय सब्सक्राइब हां दButt अगर इस गाड़ी में दोस्तो छे फिट का बंदा भी बैठता है तो इसको भी बैठने में कोई दिक्कत नहीं होगी आप दे सकते हैं इसमें मुझे थाई सपोर्ट भी बहुत जारा मिल रहा है अगर दोस्तो इस गाड़ी की सीड की बात की जाए तो इसमें दो बंदे प्रेंट में मिलती है यह इसके ग्रेव एंडल आप लोग दे सकते हैं यह भी यह कुछ फिक्स आते हैं इस तरीके के इस गाड़ी के तो सबसे खास बाव बता रहा हूं जो कि इस फैरियंट की है पीछे वाले पैसेंजर के लिए भी इसमें हमें इस इवेंट्स मिल जाते ह है आप लोग जिन्हें दोस्तों पीछे से जहां से कंट्रोल भी कर सकते हैं यह यहां दोस्तों आप लोग दे सकते हैं यहां नीचर हमें कोई भी चार्जर चार्जर शॉकट मिलता है इस वे आर्नम्यश भी पिछे नहीं था है तो खुझ इस तरीके से हमें पीछे वाली सीर से dashboard दिखता है अगर दोस्तों आप लोगों को इस गाड़ी का coding कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप लोगों की सोरू में आखी विजिट कर सकते हैं मैं अभी आया हुआ था हर दोई के बालाजी मोटर्स पे तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज गाइज मेरा चैनल सब्क्राइब कर दीजिएगा ऐसे ही आप लोगों को मैं गाड़ियों की जानकारी देता रहूँगा तो ओके भाई मिलते हैं आप लोगों से नेस्ट वीडियो में